Hello students, class tenth mathematics की इस online class learn maths with Manoj Sharma में आपका स्वागत है। बच्चों, याद रखें, चैनल है learn maths with Manoj Sharma, ये ऑनलाइन यूट्यूब चैनल है टेंथ क्लास मैथमेटिक्स का, और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आप कोई भी नया वीडियो मिस ना करें। Okay, so remember channel name is learn maths with Manoj Sharma. So बेटा, आज हम दसवीं कक्षा के गणित में पढ़ने जा रहे हैं चैप्टर नंबर तीन, नाम है जिसका पेयर ऑफ linear equations, दो चर वाले रैखिक समीकरणों के युग्म। और आज हम करेंगे एक्सरसाइज 3.1 और ये इस एक्सरसाइज का फर्स्ट वीडियो है और इकलौता ही वीडियो है। तो ठीक है दोस्तों, तो शुरू करते हैं। तो आज आते हैं अपने इस काम पे। हाँ जी, तो जैसा कि आपको पता है कि चैप्टर का करना क्या नाम है, pair of linear equations in two variables, दो चर वाले रैखिक समीकरणों के युग्म। तो बेटा सबसे पहले हम थोड़ा सा अपने आप को इससे रिलेटेड जो प्रीवियस नॉलेज है उससे रिफ्रेश कर लेते हैं। ठीक है, यहाँ पर कुछ शब्द आए हैं, पेयर है, लीनियर है, इक्वेशन है, टू वेरिएबल्स है। इन शब्दों का जो अर्थ है उसके बारे में थोड़ी सी अपनी नॉलेज को रिफ्रेश कर लेते हैं ताकि हमें इस चैप्टर में कोई कंफ्यूजन ना रहे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं वेरिएबल से, चर। तो बेटा जैसा कि आप पिछली क्लासेस से पढ़ते आ रहे हैं कि गणित में हम लोग सिर्फ अंक ही नहीं इस्तेमाल करते, बल्कि हम कुछ अंग्रेजी के अक्षरों का भी इस्तेमाल करते हैं। जैसे हैं ये आपके X, Y, Z, A, B, C। ठीक है, तो इस तरह के अक्षर जब जमा माइनस होते हैं या अंकों के साथ गुणा होते हैं तो ये ये कहलाते हैं चर। क्या कहते हैं इन्हें? चर, वेरिएबल्स। क्यों कहते हैं? वेरिएबल्स का अंग्रेजी में अर्थ होता है वेरी, जो वेरी करे। वेरी करे मीन्स जिनका मान परिस्थिति के अनुसार, स्थिति के अनुसार, समय के अनुसार, दी गई कंडीशन के अनुसार चेंज होता रहे। According to the situation whose value is change, ठीक है, vary whose value varies, that are known as variables. ठीक है, इसलिए उन्हें चर कहते हैं। ठीक है बच्चों, अब साथ में एक शब्द यहाँ आया हुआ है, अगर आप देखें लीनियर।
ठीक है, लीनियर, और हिंदी में इसका अर्थ है रैखिक। तो लीनियर वर्ड जो है ये लाइन से बना है, लाइन, रैखिक शब्द बना है रेखा से, ठीक है। तो रैखिक इक्वेशन वो होगी या linear इक्वेशन वो होगी जो ज्योमेट्रिकली एक सीधी रेखा को बताएगी, इस तरह से एक सीधी रेखा को बताएगी, उसको बोलेंगे हम रैखिक या लीनियर, ठीक है। उसके बाद 2x, अब आ जाते हैं, एग्जांपल देता हूं मैं इसका बेटा। ये देखिए, ये हमने एक एग्जांपल लिया है two x plus three y, two x plus three y. इस एग्जाम्पल में चर क्या है पहले आपने पहचानने हैं, चर है x और y, ठीक है बेटा। और इन चरों के साथ, इस x के साथ एक अंक गुणा हो रहा है दो, तो ये कहलाएगा इसका कोफिशिएंट या गुणांक। इस y के साथ अंक गुणा हो रहा है तीन, ये कहलाएगा y का गुणांक और कोफिशिएंट ऑफ y। और ये जो पांच है, ठीक है, इसके साथ कोई चर नहीं है तो इसे बोलेंगे अचर, क्योंकि पांच हमेशा पांच ही रहेगा, कांस्टेंट टर्म, ठीक है बच्चों। तो ये था एक उदाहरण linear इक्वेशन का। इक्वेशन वो होती है सिंपल शब्दों में जिसके बीच में बराबर का चिन्ह हो, जिसके दो पक्ष हो, एक दायां पक्ष एक बायां पक्ष, ठीक है। तो इस तरह से अगर हम जनरल फॉर्म ऑफ इक्वेशन की बात करें या स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ इक्वेशन या किसी भी समीकरण का मानक रूप जो है दो चर वाला रैखिक समीकरण है, उसका मानक रूप होता है ए एक्स जमा बी वाई जमा सी बराबर है जीरो। तो मैंने आपको समझा दिया, ए हो गया x का गुणांक कोफिशिएंट ऑफ x, b हो गया चर यानी वेरिएबल y का गुणांक कोफिशिएंट ऑफ y, c है आपका चर पद और कांस्टेंट टर्म, ठीक है बच्चे। तो ये है two x plus three y is equal to five. तो अब इस इक्वेशन में अगर हम देखिए, अब थोड़ा सा कुछ और आगे की जानकारी की रिफ्रेश कर लेते हैं। अगर इस इक्वेशन में यदि हम x का मान एक और y का मान भी एक रखते हैं, putting x is equal to one and y equal to one, तो हमें क्या प्राप्त होता है, दो गुणा एक जमा तीन गुणा एक, और ये क्या बन गया, दो एकम दो और तीन एकम तीन, दो प्लस तीन यानी पांच। ये जो पांच है आपका, ये वाला पांच है, यानी आपकी राइट हैंड साइड दाएं पक्ष वाला पांच है। तो इस तरह से हम क्या कह सकते हैं, ठीक है, ज्योमेट्रिकली अगर हम ज्योमेट्रिकली बात करें, meaning point one one lies on the line representing the equation two x plus three y is equal to five. तो ज्योमेट्रिकली ज्यामितीय रूप से हम कह सकते हैं कि ये जो बिंदु थे x one y one one, ठीक है, एक्स बी वन और वाई वन, ये, ये उस रेखा पर जो कि 2x plus three y is equal to पांच ज्यामितीय रूप से दर्शाती है, हमने नाइन्थ में पढ़ी थी कि रेखाएं कैसे लगाई जाती हैं, ठीक है, उसको दर्शाती है, तो इस रेखा पर ये एक बिंदु स्थित है। एक एक जो है इस रेखा पर स्थित एक बिंदु है। ठीक है बच्चों, तो चलिए आगे चलते हैं। तो इस तरह से हम कह सकते हैं, यहां पर ये लाइन बड़ी जरूरी है, ये आगे काम आएगी आपको 3.23 जब हम अगली एक्सरसाइज करेंगे। So every solution of the equation is a point on the line representing it. ठीक है, हिंदी में अगर हम इसको समझें तो किसी भी समीकरण का जो हल होता है वो क्या होता है, जो उस समीकरण द्वारा एक रेखा होती है उसके ऊपर स्थित एक बिंदु होता है। समझ गए मेरी बात कि किसी भी समीकरण का जो हल होता है, ठीक है, सो किसी भी समीकरण का जो हल होता है वो एक बिंदु होता है जो समीकरण द्वारा जो रेखा बनाई गई है उसको सम, उसके ऊपर होता है। ठीक है, जैसे कोई समीकरण है उसने ये रेखा बनाई तो इसका हल क्या होगा, जो इसके ऊपर ये कोई बिंदु होगा। समझ गए बच्चों? तो चलिए आगे चलते हैं। अब बात आती है, वहां पर एक शब्द है, अगर आप देखें रेखिक समीकरण तो आपको समझ आ गया, लेकिन अब बात आ गई पेयर की, कि ये पेयर क्या होता है। ठीक है, ये पेयर क्या होता है। ठीक है, पेयर, पेयर को हिंदी में बोलते हैं युग्म, जोड़ा। कहने का मतलब है कि ये जो हमारे समीकरण हैं ये अकेले नहीं होते हैं, दो चर वाले रैखिक समीकरण एक जोड़े में काम करेंगे, जोड़े में हमारे पास आएंगे और जोड़े में ही हमने उनको हल करना है। उदाहरण के लिए एक हो गया a one x plus b one y plus c one is equal to zero, और इसी तरह से दूसरा समीकरण क्या हो गया, a two x plus b two y plus c two is equal to zero. अभी मैंने आपको बता दिया a one a two, b one b two, c one c two, a one a two x के आ, क्या बोलते हैं गुणांक हैं, कॉफिशिएंट ऑफ एक्स हैं, बी वन और बी टू वाई के गुणांक कॉफिशिएंट हैं, सी वन सी टू अचर पद यानी कांस्टेंट टर्म्स हैं। और जहां ए वन ध्यान देंगे, a one b one c one a two b two और सी टू, ये सभी रियल नंबर्स यानी वास्तविक संख्याएं। अब बेटा अपनी कॉपी पे दो रेखाएँ लगाइए। आप किस तरह से रेखाएँ लगा सकते हैं? दो लाइनें लगाओ अपनी कॉपी पे, ठीक है। तो कईयों ने तो इस तरह से लगाई होगी, ये एक लाइन, ये दूसरी लाइन होगी, ठीक है। ये लाइन हो सकता है आपने किसी ने ऐसे लगाई हो, किसी ने ऐसे लगा दी हो, किसी ने इधर को, किसी ने इधर को। यानी कहने का मतलब है कि एक रेखा जो है एक दूसरे को काटती है ये दो लाइनें। हो सकता है किसी बच्चे ने इस तरह की दो रेखाएँ लगाई हो जो एक दूसरे को ना काटें। हो सकता है किसी बच्चे ने एक रेखा के ऊपर दूसरी रेखा लगा दी हो, ये भी तो पॉसिबल है। तो ये मैं यहाँ पर क्या समझाना चाहता हूँ या क्या कहना चाहता हूँ कि ये जो दो रैखिक समीकरणों के युग्म लिखे हमने, ये रैखिक समीकरणों के युग्म तीन प्रकार की रेखाओं को बताते हैं। कौन कौन सी? एक पहला प्रकार है ये वाला, जिसमें रेखाएँ एक दूसरे को काटें, इन्हें प्रतिच्छेदी रेखाएँ कहते हैं। दूसरा प्रकार है ये, जिसमें रेखाएँ एक दूसरे के समानांतर हों, कभी भी एक दूसरे को ना काटें। तीसरा प्रकार है ये, जिसमें एक रेखा के ऊपर दूसरी रेखा हो, इसे संपाती रेखाएँ या कोइंसिडेंट लाइंस भी कहते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये तो था हमारा थोड़ा सा ब्रीफ बेस इस एक्सरसाइज का। छोटी सी एक्सरसाइज है, तीन ही प्रश्न है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं एक्सरसाइज को। हाँ जी, पहला क्वेश्चन क्या है exercise 3.1। Aftab tells his daughter 7 years ago I was 7 times as old as you were then. Also 3 years from now I shall be 3 times as old as you will be. Isn't it interesting? Represent this situation algebraically and graphically. Aftab अपनी पुत्री से कहता है, 7 वर्ष पूर्व मैं तुमसे 7 गुनी आयु का था, अब से 3 वर्ष बाद मैं तुमसे केवल 3 गुनी आयु का रह जाऊँगा। क्या यह मनोरंजक नहीं है? क्या यह मनोरंजक नहीं है? इस स्थिति को बीजगणितीय एवं ग्राफीय रूपों में व्यक्त कीजिए। ठीक है, एवं है बच्चे, ये ठीक कर लें, एवं, ठीक है, ग्राफीय रूपों में व्यक्त कीजिए। तो ये है आपका प्रश्न। ठीक है, एक तरह से पहेली है। अब इस पहेली को आपने बीजगणितीय, ठीक है, A B C X Y Z उस रूप में भी लिखना है और ग्राफ भी बनाना है। ठीक है, तो चलिए करते हैं इसको।
हाँ जी, हल। बेटा इन प्रश्नों को जैसा कि हम छोटी क्लासेस से पढ़ते आ रहे हैं बच्चे, कि जो ये आयु वाले प्रश्न है, इसमें हम मैक्सिमम टाइम्स जो है वर्तमान आयु को ही सपोज करते हैं, मानते हैं, ठीक है? क्योंकि गणित का ये हमारा तरीका है कि जो चीज हमें नहीं पता है हम उसको x ले लेते हैं। तो x क्या है? चर है। क्यों? क्योंकि वो समय के अनुसार बदल सकता है। तो let Aftab's present age is equal to x years, मान and his daughter's present age is equal to y years, ठीक है। इसी तरह से हिंदी वाले भी लिख लो। मान लो आफ्ताब की आयु बराबर है x वर्ष, उसकी पुत्री की आयु बराबर है y वर्ष, ठीक है। तो इतना लिख लिया होगा। यही हमारा तरीका है कि आफ्ताब की प्रेजेंट एज x वर्ष मान ली, पुत्री की y वर्ष मान ली। अब जो हमें स्थितियां दे रखी हैं, दो स्थितियां थी, एक स्थिति थी, एक कंडीशन थी सात साल पहले सेवन इयर्स एगो वाली, और दूसरी थी थ्री इयर्स आफ्टर। तो पहले हम सेवन इयर्स एगो वाली करते हैं, सात वर्ष पहले वाली। तो सात वर्ष पहले आफ्ताब एज क्या होगी, आफ्ताब की आयु। तो जो बेटा उसकी आज की आयु यानी हमने x सपोज किया, उसमें से सात साल कम हो जाएंगे, x minus seven years. Similarly daughter's age, पुत्री की आयु, अभी हमने y सपोज किया तो वो हो जाएगी y minus seven years, y minus सात वर्ष। हिंदी वाले वर्ष लिख लें, कोई ज्यादा मुश्किल नहीं है। अब प्रश्न के अनुसार उसने क्या पहेली डाली थी कि सात साल पहले मैं तुम्हारी सात साल पहले की आयु का सात गुना था, यानी जो उसकी सात साल पहले आयु थी कितनी थी, x माइनस सात, वो पुत्री की सात साल पहले की आयु यानी y माइनस सात की सेवन टाइम्स, सात गुना, यानी सेवन मल्टीप्लाई समझ लो इसको, ब्रैकेट का मतलब मल्टीप्लाई ही होता है। तो ये कंडीशन बन गई, प्रश्न ये स्थिति बन गई, ये शर्त बन गई कि x माइनस सात बराबर है सात इंटू वाई माइनस सात। हल कीजिए इसको, आपको आता ही है करने, x minus seven as it is आ जाएगा और इधर आ जाएगा seven into y seven y, seven into minus seven कितना हो गया, माइनस फोर्टी नाइन, माइनस उनचास। ठीक है बच्चों, तो हम क्या करेंगे, वेरिएबल्स को एक साइड ले आएंगे। तो क्या आ गया, x माइनस जो चर है हमने एक तरफ कर लिए, सात वाई उधर जाकर माइनस हो गया, x माइनस सात वाई बराबर है ये माइनस फोर्टी नाइन और ये माइनस सात इधर आकर प्लस सात हो गया। So x minus seven y is equal to minus forty two, ये हमारा समीकरण नंबर एक आ गया। क्या आ गया ये, समीकरण नंबर एक। ठीक है बच्चों, तो चलिए अब दूसरी शर्त को देखते हैं।
दूसरी शर्त थी थ्री इयर्स फ्रॉम now, अब से तीन वर्ष बाद। आफ्ताब से आफ्ताब की आयु आज कितनी है? X plus three है तो ये कितनी हो जाएगी? आज x है तो ये कितनी हो जाएगी? X plus three years. इसी तरह से पुत्री की आयु daughter age y plus three years, y जमा तीन वर्ष, यहाँ साथ में लिख लें बच्चे वर्ष, ठीक है। अब है तीन साल बाद की, तो आज की आयु में तीन साल जोड़ दो। कंडीशन क्या है? अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, प्रश्न अनुसार कह रहा है कि तीन वर्ष बाद मैं तुम्हारी आयु का तीन गुना हो जाऊँगा। तो यानी उसकी आयु कितनी है? X plus तीन और उसकी बेटी की कितनी है? Y plus तीन। तो x plus तीन किसके बराबर है? उसकी बेटी की आयु के तीन गुना, यानी multiplied by three. X plus three is equal to three into y plus three. Solve कीजिए इक्वेशन को फटाफट, अपने आप करते रहा कीजिए और यहाँ से केवल चेक किया कीजिए। X plus three is equal to, ये जब मल्टीप्लाई हो जाएगा बेटा थ्री अंदर तो थ्री वाई और प्लस थ्री इंटू थ्री कितना हो जाएगा? नाइन। तो x जमा तीन बराबर है तीन वाई जमा नौ, ठीक है। फिर वैसे ही करना है, y को एक तरफ कर लीजिए, y को दूसरी तरफ ले जाइए चर की तरफ, तो y इधर आकर आपका माइनस हो जाएगा, तो ये हो गया x minus तीन वाई और प्लस तीन भी उधर जाकर माइनस हो जाएगा, तो ये आ गया नौ माइनस तीन बराबर है नौ माइनस तीन। तो ये समीकरण बन गया x minus तीन वाई बराबर है छह। ये हो गया आपका समीकरण नंबर दो, ठीक है बेटा। अब हमने इन दोनों समीकरणों के ग्राफ बनाने हैं। तो ये तो था अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, हिंदी वाले लिख लीजिए बीज गणितीय रूप, ठीक है। तो बीज गणितीय व्यंजक क्या हो गए लिख लीजिए। पहला हुआ x minus सात वाई बराबर है माइनस बयालीस और दूसरा हुआ x minus तीन वाई बराबर है छह। तो ये तो आगे बीज गणितीय, ये है अल्जेब्रिक गणितीय रूप में। अब करते हैं ग्राफीय रूप, ग्राफिकल representation. पहले समीकरण एक ले लिया, क्या है? X minus सात वाई बराबर है माइनस बयालीस। अब बेटा इनको कैसे हल करते हैं आपको पता होगा, छोटी क्लासेस में किया होगा कि हम लोग एक का मान भरते हैं और दूसरे का ज्ञात करते हैं। कैसे? हमने x को जो है y की टर्म में लिख लिया, तो x is equal to आ गया माइनस बयालीस और ये जो माइनस सात वाई है ये दूसरी साइड जाकर हो जाएगा प्लस सात वाई। अब हम y का मान भरेंगे और x का मान ज्ञात करेंगे। तो y पहले बार हमने सात रख दिया, y की जगह क्या रख दिया? सात। तो x कितना आ गया बेटे? X is equal to minus बयालीस प्लस y, सात वाई मतलब सात गुना y, यही मतलब हुआ ना इसका। तो ये हो गया सात गुना सात, यानी माइनस बयालीस जमा उनचास कितना आ गया? सात।
इसी प्रकार से फिर एक और मान, दो मान से चल जाता है, दूसरा मान y को हमने छह ले लिया। तो अब क्या आ गया? X बराबर है वही यहीं से माइनस बयालीस प्लस y की जगह छह आ गया, सात गुना छह माइनस बयालीस जमा बयालीस कितना आ गया? ज़ीरो। ठीक है तो इसका हमने एक टेबल बना लिया। टेबल कैसे बनाया? एक हो गया एक्स वाई, ठीक है तो यहाँ पर हम मान लिखेंगे x, ये है x और इधर नीचे y तो x का मान सात किस पे आया? जब y भी सात था तो x पे भी सात, y पे भी सात। फिर जब y छह था तो x पे कितना आ गया? ज़ीरो। तो ये एक टेबल बन गया। इस तरह से हमने मानों का टेबल ज्ञात करना है। अब समीकरण यानी इक्वेशन नंबर दो, यहाँ पर क्या है? X minus तीन वाई बराबर है छह तो x बराबर है छह जमा तीन वाई। यहाँ पर भी हमने वैसे ही किया। क्या किया? इस माइनस तीन वाई को हम दूसरी साइड ले गए तो ये हो गया प्लस। तो यहाँ पर अब फिर मान भरेंगे। पहली बार हमने क्या भरा? Y is equal to zero तो x is equal to छह जमा तीन गुणा ज़ीरो कितना हो गया? ज़ीरो ही होता है। तो छह जमा ज़ीरो कितना आ गया? छह। फिर y बराबर है माइनस दो तो x बराबर है छह जमा तीन गुणा माइनस दो। तो तीन गुणा माइनस दो यानी छह जमा माइनस छह कितना हो गया? ये भी ज़ीरो हो गया। ठीक है? तो हमने ये दो मान रखे। मान आप अपनी मर्ज़ी से कुछ भी रख सकते हो। तो फिर इसका भी टेबल किस तरह से बन गया? X और y, x zero कब आया था? जब y था माइनस दो। ठीक है? और जब y zero था तो x आया था हमारे पास छह, ये वाला। तो ये दो टेबल बन गए। अब इनके ग्राफ बनाएँगे। ग्राफिकल representation हिंदी वाले ज्यामितीय निरूपण। अब ग्राफ कैसे बनाते हैं बेटा? आपने नाइन्थ में भी सीखा होगा, एट्थ में भी सीखा होगा। हम क्या करते हैं, दो लाइंस लेते हैं, एक खड़ी रेखा, ठीक है, और एक लेटी हुई रेखा, क्षैतिज रेखा, और इसको बोलते हैं ऊर्ध्वाधर रेखा। ये देखिए, ये जो खड़ी है ऊर्ध्वाधर रेखा, वर्टिकल लाइन, ये क्षैतिज रेखा जिसे हम लेटी हुई लाइन बोलते हैं, ठीक है, ये होगी हॉरिजॉन्टल लाइन। तो यहाँ जहाँ पर ये दोनों रेखाएँ कट करती हैं, ये आपका ओरिजिन होता है, केंद्र बिंदु होता है, ज़ीरो ज़ीरो बोलते हैं। फिर हम बराबर दूरी पे पॉइंट ले लेते हैं, जैसे ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, इसी तरह से ऊपर को एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, ठीक है बच्चे। तो ये पॉइंट ले लिए हमने। अब इसकी हम रेखाएँ लगाएँगे। तो जो पहली रेखा थी वो थी x minus सात वाई जमा बयालीस is equal to zero. तो यहाँ पर हमारे पास क्या बिंदु आए थे कि यदि x zero हो, ये है ज़ीरो, तो y कितना था? ठीक x zero के सामने y था छह, ये बिंदु आ गया आपके पास, ये वाला बिंदु है जो ये।
फिर दूसरा पॉइंट आया था कि x भी सात, ये रहा ना x के ऊपर सात, और y भी सात, तो इधर से भी सात के सामने ये लाइन और यहाँ से भी सात के सामने, ठीक है, ये सात है, इसके सामने ये सात, तो ये आ गया बिंदु। फिर क्या करना है आपने, इन दोनों बिंदुओं को मिला देना है, फुट्टा रखना है, दोनों को मिला देना है इस तरह से। तो ये रेखा आ गई आपकी x minus सात वाई जमा बयालीस बराबर है जीरो। इसी तरह से बच्चे अब दूसरा जो हमारे पास समीकरण था वो था x minus तीन वाई माइनस छह is equal to zero, second equation थी, ठीक है, x minus तीन वाई माइनस छह is equal to zero या is equal to छह, जैसे भी आप समझ लो। तो यहाँ पर एक पॉइंट आया था जीरो टू जीरो, यानी x zero, ये है x zero, तो y जो है माइनस टू आया था, तो ये नीचे को y का माइनस टू यहाँ पर, तो ये बिंदु आ गया। फिर दूसरा बिंदु था x six और y, sorry x six y zero, तो एक्स सिक्स ये है, y zero के सामने, तो ये। फिर क्या करना है आपने, इन दोनों बिंदुओं को मिला देना है, ठीक है। तो इस तरह से आपने जब भी ग्राफ बनाना है तो वहां पर पॉइंट्स भी लिखने हैं ब्रैकेट में जीरो सिक्स सेवन सेवन, फिर इक्वेशन के ऊपर इक्वेशन भी लिखनी है जिस भी समीकरण के आपने लाइन लगाई है। तो ये हो गया ज्यामितीय निरूपण और ग्राफिकल representation, ठीक है बच्चे। तो चलिए अब नेक्स्ट हम करते हैं, बना लीजिए इसको, स्क्रीनशॉट ले लें और बाद में बना लें, इसको अभी समझ लें। सेकंड है the coach of a cricket team buys three bats and six balls for rupees three thousand nine hundred. Later she buys another bat and three more balls of the same kind for rupees one thousand three hundred. Represent this situation algebraically and geometrically. Cricket team के कोच ने रुपए तीन हजार नौ सौ में तीन बल्ले तथा छह गेंदें खरीदी। बाद में उसने एक और बल्ला तथा उसी प्रकार की तीन गेंदें रुपए तेरह सौ में खरीदी। इस स्थिति को बीजगणितीय तथा ग्राफीय रूप में व्यक्त कीजिए। ठीक है बेटा, तो यहाँ से प्रश्न को देखकर हम बता सकते हैं कि हमारे पास जो दो चर आने वाले हैं वो है एक बैट की कीमत और एक बॉल की कीमत। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। Let the cost of one bat, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया, is equal to रुपए x and cost of one ball is equal to रुपए वाई। हिंदी में मान लो एक बल्ले का मूल्य बराबर है रुपए एक्स और एक गेंद का मूल्य बराबर है रुपए वाई। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, प्रश्नानुसार पहला प्रश्न क्या, पहली प्रश्न स्थिति क्या थी कि तीन बल्ले थ्री एक्स, एक एक्स का तो तीन बल्ले कितने के हो गए, three bat three x plus छह गेंदें six balls six into y is equal to तीन हजार नौ सौ। ये हो गया समीकरण एक। फिर दूसरी स्थिति क्या थी, एक बल्ला एक बैट एक्स प्लस तीन गेंदें खरीदी three y is equal to one thousand three hundred तेरह सौ। तो ये हो गया आपका समीकरण दो। तो ये था आपका ज्यामितीय निरूपण। क्या हो गया ये, सॉरी ज्यामितीय नहीं, ये हुआ algebraical एक्सप्रेशन, बीजगणितीय निरूपण। अब करते हैं ज्यामितीय, ठीक है। तो ग्राफिकल representation के लिए पहले आपको टेबल बनाने पड़ेंगे। पहले इक्वेशन ले लिया हमने, तीन एक्स जमा छह वाई बराबर है उनतालीस सौ, तीन कॉमन ले लीजिए आप, आपके पास आ गया अंदर थ्री आपने कॉमन या उभयनिष्ठ ले लिया तो ब्रैकेट में आ गया x plus two y is equal to three thousand nine hundred. फिर तीन उधर चला जाएगा, आपके पास क्या आ जाएगा x plus two y is equal to three thousand nine hundred बटे तीन, ये है बटा तीन, ध्यान रखेंगे इसको। तो आपके पास आ गया x जब जमा दो वाई बराबर है तेरह सौ, या दूसरे शब्दों में x का मान निकालना था हमने, तो ये आ गया x बराबर है, ये हल करके आ गया तेरह सौ और प्लस दो वाई उधर जाकर हो गया माइनस दो वाई, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए सौ दो सौ की बात हो रही है तो मान भी हम सौ दो सौ में ही लेंगे, एक दो में नहीं लेंगे। तो y को मान लिया मैंने पांच सौ, y is equal to five hundred, तो x is equal to कितना हो गया, आप इसको सॉल्व करेंगे थर्टीन हंड्रेड माइनस दो गुणा पांच सौ, two into five hundred, y की जगह फाइव हंड्रेड, तो हो गया thirteen hundred minus one thousand, तो x आ गया थ्री हंड्रेड। एक और मान ले लीजिए y is equal to six hundred, तो x is equal to कितना आ गया thirteen hundred minus two into six hundred, और ये is equal to कितना आ गया, ये is equal to है बेटा, यहाँ is equal to का निशान लगा लें, thirteen hundred minus two thousand, one thousand two hundred यानी ट्वेल्व हंड्रेड, तो ये कितना आ गया is equal to hundred. तो इस तरह से हमारे पास ये दो x और y की वैल्यूज आ गई, ठीक है। X three hundred तो y five hundred, x hundred तो y six hundred. अब एक और भी ले सकते हैं अगर आप करना चाहें, y को सेवन हंड्रेड ले लें तो x is equal to thirteen hundred minus two into seven hundred, तो ये आ गया थर्टीन हंड्रेड माइनस फोर्टीन हंड्रेड, ये आ गया माइनस हंड्रेड। ओके बच्चे, तो इस तरह से इसका टेबल ही आ गया आपके पास। एक्स वाई बना लीजिए फटाफट टेबल। एक्स वाई, ठीक है, पहले y के मान भरे हैं तो y के लिख लीजिए। Y का हमने भरा है 500 भरा है 600 भरा है और 700 भरा है। 500, 600, 700। जब 500 भरा था तो हमारे पास x आया था 300 ये। जब हमने 600 भरा था तो x आया था 100, तो यहाँ 100 लिख दीजिए। फिर जब हमने 700 भरा था तो y आया था माइनस हंड्रेड, तो यहाँ माइनस हंड्रेड लिख दीजिए। सो इक्वेशन टू होगी x plus three y is equal to thirteen hundred, x is equal to thirteen hundred minus three y, तो y is equal to कितना आ गया थ्री हंड्रेड। तो x is equal to, पहले हमने y three hundred लिया तो thirteen hundred minus three into three hundred, तो thirteen hundred minus nine hundred is equal to four hundred, चार सौ आ गया। फिर y बराबर है चार सौ, x बराबर है तेरह सौ माइनस तीन गुना चार सौ, तो ये आ गया तेरह सौ माइनस बारह सौ यानी सौ। फिर y is equal to पांच सौ ले लिया तो तेरह सौ माइनस तीन गुणा पांच सौ is equal to तेरह सौ माइनस पंद्रह सौ और ये आ गया माइनस दो सौ। तो इसका टेबल भी इसी तरह से बना लीजिए। Y तीन सौ भरा तो x आया था चार सौ, ये है हमारे पास चार सौ, सॉरी y तीन सौ भरा था तो x आया था चार सौ, y चार सौ भरा तो x आया सौ, y पांच सौ भरा तो x आया माइनस दो सौ। अब इसका ग्राफ बनाएंगे बेटा। हाँ जी, तो इसका ग्राफ कुछ इस तरह से बनेगा, देख सकते हैं आप लोग। यहाँ पर हमें बड़े ही लेने पड़ेंगे, सौ दो सौ का गैप लिया हमने, सौ दो सौ तीन सौ चार सौ पाँच सौ छह सौ, इसी तरह से y अक्ष पे भी और x अक्ष पे भी। ठीक है बेटा, तो मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, ये आपका x अक्ष है और ये आपका y अक्ष है। इसको हम x dash बोलते हैं तो इसको हम x बोलते हैं और ये हो गया y dash. ठीक है, तो पहला जो हमारा था तीन एक्स जमा छह वाई बराबर है तीन हजार नौ सौ, तो ये रेड वाली लाइन है। ठीक है, तो इसमें क्या क्या पॉइंट आए थे, जब x को तीन सौ लिया था, ये है तीन सौ, तो y आया था हमारे पास पाँच सौ, तो तीन सौ के सामने यहाँ पर और पाँच सौ के सामने जहां ये दोनों लाइनें मिल रही हैं ये बिंदु आ गया, तो ये हो गया तीन सौ पाँच सौ। फिर एक हमने लिया था X जो लिया था हमने 100 और y आया था 600 तो वो आएगा ये वाला बिंदु। ठीक है बेटा? और एक है माइनस सौ सात सौ तो वो है यानी माइनस सौ के सामने और सात सौ के सामने, ये बिंदु आ गया। ठीक है? इसी प्रकार से अब हमारे पास एक और आ गया। यहाँ पर देखिए दूसरी इक्वेशन x plus तीन वाई इक्वल टू तेरह सौ। अगर आप इसको देखते हैं तो यहाँ पर क्या आएगा? X कितना लिया हमने? एक बार x लिया था 400 तो y आया था 300 ठीक है? ना सॉरी हाँ जी, x 400 और y आया था 300 तो ये बिंदु हो गया। फिर x 100 y 400 ये बिंदु हो गया। X minus दो सौ और y पाँच सौ तो ये बिंदु हो गया। कुछ नहीं करना है, बिंदु आगे स्केल लीजिए और इन बिंदुओं को मिला दीजिए, सीधी लंबी लाइन लगाइए तो इस तरह से आपका ग्राफ बन जाता है। ठीक है बच्चों, अब है लास्ट पार्ट, फटाफट कर लेते हैं जरा। The cost of two K G of apples and one K G of grapes on a day was found to be rupees 160. After a month, the cost of 4 kg apples and 2 kg of grapes is rupees 300. Represent the situation algebraically and geometrically. दो के जी सेब और एक के जी अंगूर का मूल्य किसी दिन रुपए 160 था। एक महीने बाद चार के जी सेब और दो के जी अंगूर का मूल्य रुपए तीन सौ हो जाता है। इस स्थिति को बीज गणितीय तथा ग्राफीय रूपों में व्यक्त करो। ठीक है बेटा, तो चलिए हल करते हैं। तो वही है, अब चर क्या है, सेब और अंगूरों का मूल्य। तो मान लो एक किलो सेब का मूल्य एक्स रुपए, cost of one K G grapes is equal to रुपए वाई। हिंदी में मान लो एक किलो सेब का मूल्य रुपए एक्स, एक किलो अंगूर का मूल्य रुपए वाई। प्रश्न अनुसार पहली स्थिति क्या है, दो किलो सेब दो एक्स प्लस एक किलो अंगूर Y, two x plus Y, कितने रुपए दिए उसने 160, ये बन गया इक्वेशन नंबर वन। अब महीने बाद दूसरी स्थिति में क्या खरीदा उसने, उसने खरीदे चार किलो सेब, फोर एक्स प्लस दो किलो अंगूर, टू वाई इक्वल टू इस समय इसकी स्थिति बनी थ्री हंड्रेड, तीन सौ रुपए के। ठीक है, तो इसकी जेब से कितने गए, सॉरी इसने चार एक्स जमा दो वाई बराबर है तीन सौ, तो इसने कितने रुपए दिए, तीन सौ। तो ये हो गया हमारे ज्योमेट्रिकल, सॉरी ज्योमेट्रिकल नहीं, ये हुए हमारे algebraical यानी बीज गणितीय निरूपण। अब चलते हैं ज्यामितीय निरूपण पे।
ग्राफिकल representation तो पहला जो हमारा समीकरण है वह two x plus y is equal to एक सौ साठ। तो y is equal to अब मैं इसको आपको समझाने के लिए क्या किया, मैंने x को उधर ले गया, क्योंकि आपके पास पूरी आजादी होती है, आप चाहे x को उधर लेके जाइए चाहे y को, आप जिस मर्जी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, x को उधर ले गया, अब x का मान भरूंगा मैंने। X को जब मैंने 50 भरा तो y क्या आ गया हमारे पास, देखिए 160 माइनस दो गुणा पचास, यानी 160 माइनस सौ, तो y आ गया 60। इसी प्रकार से x को जब 60 भरा तो y आया 160 माइनस दो गुणा साठ, यानी 160 माइनस 120, तब कितना आया y 40। ठीक है, दो बिंदुओं से ही रेखा ड्रॉ की जा सकती है। अब दूसरा समीकरण था चार एक्स जमा दो वाई बराबर है तीन सौ। यहाँ पर दो कॉमन ले लेते हैं तो हमारे पास आ गया दो इंटू ब्रैकेट आ जाएगा दो एक्स जमा वाई बराबर है तीन सौ, और अगले स्टेप में दो उधर जाकर भाग हो जाएगा तो आपके पास बच जाएगा दो एक्स जमा वाई, ठीक है, बराबर है तीन सौ बटे दो। फिर क्या करेंगे आप, y बराबर है डेढ़ सौ, इनको हल करके कितना आ जाएगा, काट के आ जाएगा वन फिफ्टी और इधर से माइनस दो एक्स। फिर वही वैल्यू पुट करनी है बारी बारी, x को पचास रखा तो y आ गया एक सौ पचास माइनस दो गुणा पचास, यानी एक सौ पचास माइनस सौ पचास। फिर x बराबर है साठ रखा तो y आ गया एक सौ पचास माइनस दो गुणा साठ, ये आ गया एक सौ पचास माइनस एक सौ बीस यानी तीस। ठीक है बेटा, तो अब बनाते हैं इसके ग्राफ। तो वैल्यू याद रखेंगे, पहले में पचास साठ और दूसरा साठ चालीस। तो इसको देखते हैं, पहले टेबल का था x पचास वाई साठ, ठीक है, x साठ तो y चालीस, और इधर x पचास तो y भी पचास, ठीक है, x साठ तो y तीस। ठीक है बच्चे, अब ग्राफ बना, तो इसका ग्राफ इस तरह से बनेगा। यहाँ पर हम 10 20 30 का अंतराल लेंगे क्योंकि हमारी वैल्यूज जो है पचास साठ में है। तो जो पहला था हमारा उसमें देखिए क्या है, x पचास, ये x पचास, y साठ, तो ये है y साठ, पचास के सामने और इधर से y साठ के सामने ये बिंदु आ गया पचास साठ। फिर दूसरा है साठ चालीस, x साठ y चालीस, तो इधर से चालीस के सामने यानी ये बिंदु, ये बिंदु आ गया। फिर इन दोनों बिंदुओं को स्केल रख के मिला दिया, यहाँ ये पॉइंट्स लिख दिए इनके सामने, लाइन के ऊपर लाइन की इक्वेशन लिख दी। ठीक है, अब आ जाओ दूसरी इक्वेशन पे, x भी पचास y भी पचास, तो x पचास और इधर से आपका y पचास के सामने ये बिंदु आता है।
फिर एक्स साठ और वाई तीस, तो ये बिंदु आता है। ठीक है, फुट्टा लीजिए, दोनों को मिला दीजिए, तो ये आपके पास दो लाइन आ गई, एक ये एक ये। ठीक है, तो ये हो गया इनका ज्यामितीय निरूपण। ठीक है बच्चों, क्या हो गया ये? ज्यामितीय यानी ज्योग्राफिकल representation. तो ये थी बेटा आपकी फ़र्स्ट एक्सरसाइज, तीन ही क्वेश्चन थे। ठीक है, इसमें एक तरह से आपको थोड़ा सा ग्राफ के बारे में जानकारी दी गई है, क्योंकि आगे जो है आपका एक क्वेश्चन जो है वो ग्राफ में से हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है और बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तीन पॉइंट दो का। तो यहाँ पर आपने ग्राफ बनाना सीख लिया है। ठीक है, तो नेक्स्ट एक्सरसाइज के लिए आप अपने पास ग्राफ नोटबुक ज़रूर रखें। ठीक है बेटा, तो अगली एक्सरसाइज के लिए वो भी वीडियो जल्दी आ जाएगा, तो उसके लिए अपने पास एक ग्राफ नोटबुक ज़रूर रखें और अगर वीडियो अच्छा लगे तो शेयर ज़रूर करें। सो बेटा रिमेंबर, चैनल है learn maths with Manoj Sharma और thanks for watching this channel. बेटा अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक बटन को प्रेस करें, सब्सक्राइब करें चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स भी इस वीडियो को देखकर फायदा उठा सकें। ओके बच्चों, और ज़रूर देखा कीजिए। ठीक है, bye bye, thank you, have a nice day.